राजी के 50,000 से अधिक वैसे उमिद्वार जिन्होंने 2016 की जारखन सिक्षक पात्रता परिक्षा में सफलता हासिल की है उन्हें राजी की प्राथमिक और माधमिक स्कूलों में होने जा रही न्यूक्ति में प्राथमिकता दी जाएगी विभागी अस्तर पर इस पर विचार चल रहा है अगर इस पर मुहर लगी तो सिक्षक पात्रता परिक्षा पास कर 6 साल से न्यूक्ति की उम्मीद लगाए उमिद्वारों को लाब मिलने जा रहा है दरसल राजमी अब से 6 साल पहले 2015 में प्राथमिक और माधमिक स्कूलों में सिक्षकों की न्यूक्ति की गई थी इस न्यूक्ति में केवल 2013 में जेटिट पास उमिद्वारों की सीधी बहाली की गई थी इस बहाली के बाद साल 2016 में दूसरी सिक्षक पातरता परिक्षा ली गई लेकिन इसके बाद न्यूकती नहीं की गई अब सिक्षक पातरता परिक्षा नियमावली 2021 बनने के बाद फिर से जेटेट लेने की बात की जा रही है ऐसे में विभाग इस प्रयास में है कि सिख्षक पत्रता परिक्षा से पहले प्राथमिक और माधमिक स्कूलों में न्यूक्ति प्रक्रिया शुरू कर ली जाए मालुम हो कि जार्खन के तमाम श्रेणी के स्कूलों में सिक्षकों की नियुक्ती की नियमावली बनाई जा चुकी है केवल प्राथमिक सिक्षक नियुक्ती नियमावली को कैबिनेट की मन्जूरी मिलना बाकी है इस कूली सिक्षा बिभाग इस प्लानिंग में है कि प्राथमिक सिक्षक न्यूक्ती नियमावली को कैबिनेट की मन्जूरी मिलने के बाद सबसे पहले विज्ञापन जारी किया जाए इस विज्ञापन के तहए 2016 में जेटेट पास करने वाले उमिद्वारों को न्यूक्ती प्रक्रिया में शामिल किया जाए फिर सिक्षक पात्रता परिक्षा ली जाए ऐसा करने से बैक लॉग क्लियर हो जाएगा बताते चले कि जार्खन में प्रात्मिक सिक्षक न्यूक्ती नियमावली को कार्मिक विभाग से मन्जूरी मिल गई है ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज विंग